नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu_Atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं एक शॉर्ट मोरल स्टोरी लेकर आया हूं जिसका टाइटल है Learn to Adjust. लर्न यानी सीखना, ठीक है, टू एडजस्ट, एडजस्ट करना यानी होता है अपने आप को समायोजित करना। अब समायोजित आपको समझ नहीं आ रहा होगा तो उसका सरल सरल बोल सकते हैं, परिस्थितियों में अपने आप को ढालना, कि जैसी स्थिति है उसके अनुसार से अपने आप को एडजस्ट करना, अपने आप को ढालना। तो ठीक है, एडजस्ट करना सीखना। तो देखते हैं ये ऐसे टाइटल क्यों दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही मोरल स्टोरी, छोटी स्टोरी है। तो यहाँ पे आप ये आपको समझ आ रहा होगा क्या क्या होने वाला है, इसी के अंडर अंतर्गत ये स्टोरी है। तो देखते हैं स्टोरी में क्या क्या है और इससे हमें क्या सीख मिलती है। तो पहला सेंटेंस पढ़ता हूँ, Reading और translation साथ साथ करते आऊँगा और यहाँ पे कोशिश करता हूँ हर एक वर्ड की मीनिंग बताने की, और पसंद आने पे प्लीज़ आप लोग लाइक करेंगे। सबसे पहला सेंटेंस देखते हैं, Harriet had ordered a special dress to be tailored for her birthday party. ठीक है, वैसे एक एक करके पढ़ते हैं। हैरियट, तो ये उसका नाम है, हैरियट नाम का एक लड़का है, ठीक है। हैड ऑर्डर्ड, तो हैड का यूज किया गया, ऑर्डर का थर्ड फॉर्म ऑर्डर्ड, यानी यहाँ पे ऑर्डर करना यानी क्या होता है, किसी को आ, कोई चीज हम बोलते हैं ना ऑर्डर करना, ऑर्डर यानी आदेश दिया, ठीक है, कोई काम करने के लिए कहना, ऑर्डर देना। तो उसने क्या करने के लिए कहा था, स्पेशल ड्रेस, यानी एक स्पेशल यानी होता है विशेष, ड्रेस यानी कपड़े, विशेष कपड़ों का ऑर्डर दिया था, आदेश दिया था। टू बी टेलर्ड यानी टू बी होने के लिए, क्या होना, टेलर्ड यानी सिलने, तो सिलाने के लिए, सिलवाए जाने के लिए उसने ऑर्डर दिया था। तो दिया था, लिया था, तो हैड, ये पास्ट परफेक्ट टेंस, हैड के साथ थर्ड फॉर्म का यूज किया गया है, ठीक है। अब क्या हुआ, किसके लिए, फॉर यानी के लिए, हर बर्थडे पार्टी, हर यानी उसकी, सॉरी ये लड़की है इसलिए हर का यूज किया, लड़का होता तो हिज का यूज करते, हर यानी उसकी बर्थडे पार्टी। अब इसका हिंदी एकदम क्या बताऊंगा, जन्मदिन के जो भी प्रोग्राम था उसका पार्टी थी उसके लिए, ठीक है। फिर क्या हुआ, the tailor came just before the party. The tailor, tailor यानी दर्जी, केम यानी आया, कम का पास्ट टेंस केम आया, जस्ट बिफोर, जस्ट यानी ठीक, बिफोर यानी पहले, ठीक पहले, द पार्टी यानी पार्टी के शुरू होने के ठीक पहले आया, and handed over the dress, और हैंडेड ओवर, किसी को हैंड ओवर करना यानी सौंप देना, दे देना, सौंप दिया, दे दिया, द ड्रेस उस कपड़े को दे दिया जो उसने ऑर्डर दिया था। अब क्या हुआ, हाउएवर, हाउएवर यानी जबकि, हालांकि, इट वॉज टू शॉर्ट, अब वो जो ड्रेस दिया ना जो सिलाने के लिए, वो क्या था, इट वॉज वो था टू शॉर्ट, तो टू यानी भी भी होता है, टू यानी बहुत भी होता है, तो यहाँ पे बहुत, टू शॉर्ट यानी बहुत छोटा, भाई सिलाने के लिए कपड़ा दिया था वो बहुत छोटी थी। And too fitted, too fitted यानी बहुत ज्यादा टाइट थी, उसे फिटेड बोलते हैं, बहुत ज्यादा टाइट और बहुत ज्यादा छोटी थी। This made Harriet very angry, this made, अब इसने किया, मेड यानी बनाया भी होता है, मेड यानी किया क्या, हैरियट, हैरियट को वेरी एंग्री, बहुत ज्यादा क्रोधित कर दिया, गुस्सा कर दिया, गुस्सा कर दिया, तो उसे हम बोलते हैं वेरी एंग्री, बहुत गुस्सा कर दिया। द टेलर इवन, ठीक है, द टेलर दर्जी ने इवन, इवन यानी यहां तक कि उसने क्या किया, अपोलोजाइज्ड, अपोलोजाइज्ड, अपोलोजाइज का मतलब होता है माफी मांगना, माफी मांगा, यहां तक कि माफी भी मांगा। फॉर हिज मिस्टेक, फॉर यानी के लिए, हिज यानी अपने, मिस्टेक यानी गलती, अपने मिस्टेक या उसके गलती के लिए उसने माफी मांगी। बट लेकिन nothing could be done, nothing could be done, nothing यानी कुछ भी, कुड यानी सका, बी डन, नथिंग यानी नहीं, हम बोलते हैं ना नथिंग यानी कुछ नहीं, तो पूरा मतलब क्या होगा, लेकिन कुछ भी नहीं हो सका, कुछ भी नहीं किया जा सका, यानी वो गुस्सा ही थी। Her mother asked her to put on another dress, ठीक है, हर मदर उसकी माँ, उसकी माँ ने कि आस्क्ड हर, अब आस्क यानी पूछना भी होता है, आज यानी कुछ करने के लिए कहना, तो उससे क्या करने के लिए कहा, हर यानी उसे, to put on, put on यानी पहनना, उसे पुट ऑन बोलते हैं, ठीक है, put on your shoes, put on your cloth, तो उसका मतलब होता है पहनना। पुट ऑन पहनने के लिए, अनदर ड्रेस अन्य कोई और दूसरा कपड़ा, है ना, दूसरा ड्रेस पहनने के लिए कहा कि चलो वो टाइट हो गया तो क्या हो गया, तुम्हारे पास तो बहुत सारे और कोई दूसरा ड्रेस पहन लो। And get ready for the party, और गेट रेडी, गेट यानी, यानी हो जाना, कुछ चीज रेडी है तैयार, तो गेट रेडी तैयार हो जाओ, फॉर यानी के लिए, द पार्टी, पार्टी के लिए तैयार हो जाओ दूसरा कपड़ा पहन के। लेकिन क्या हुआ देखिए, बट लेकिन हैरियट स्क्रीम्ड, हैरियट चिल्लाई, स्क्रीम यानी चिल्लाना, स्क्रीम यानी चिल्लाई, लेकिन वो दूसरा कपड़ा नहीं पहने और चिल्लाई, क्या बोल रही है देखिए, send everyone back home, send भेज दो, एवरीवन हर किसी को, बैक यानी वापस, होम यानी घर, घर वापस भेज दो, जो भी पार्टी में आया ना सबको वापस घर भेज दो। I will not have a party, I यानी मैं, विल गा गे फ्यूचर, नॉट हैव यानी नहीं रखी हूं, अब पार्टी यानी मैं पार्टी नहीं करूंगी, हैव अ पार्टी यानी होना कुछ चीज, विल गा गी गे नॉट यानी नहीं, मैं पार्टी नहीं रखूंगी या नहीं बनाऊंगी, जो भी बोल सकते हैं। Then Harriet's friend Gail arrived, तब अब ये जो चिल्ला रही थी उसी समय क्या हुआ, हैरियट्स अपॉस्ट्रोफी कॉमा का की के, हैरियट की फ्रेंड यानी दोस्त, है ना, उसका दोस्त अब लड़का होगा, गेल अराइव्ड, गेल पहुंचा, अराइव यानी पहुंचना, अराइव्ड यानी पहुंचा। हियरिंग हर वॉइस, हियरिंग यानी सुनकर, हर यानी उसकी, वॉइस यानी आवाज, उसकी आवाज सुनकर हैरियट वाइप्ड हर फेस, हैरियट ने वाइप्ड यानी पोंछा, ठीक है, अपने चेहरे को, देखिए हर फेस यानी अपने चेहरे को पोंछा। वाइप आपसे वाइपर जो होता है कार में पोंछने का काम करता है वाइपर, बारिश होती है तो उसी से देखिए वाइप यानी होता है पोंछना, वाइप्ड हर फेस अपने चेहरे को पोंछा, एंड और पुट ऑन अनदर ड्रेस, अब देखिए उसने क्या कर लिया, पुट ऑन पहन लिया अन्य ड्रेस, अनदर यानी दूसरा, अन्य है ना, दूसरा कपड़ा उसने पहन लिया। माँ बोली तब नहीं पहन, लेकिन जैसे अपनी फ्रेंड की आवाज़ सुनी, अरे मेरी फ्रेंड आ गई है, उसका मन चेंज हो गया और उसने दूसरा ड्रेस पहन लिया। बाय देन, अब बाय देन का मतलब क्या होता है, बाय देन यानी तब तक, तब तक द अदर गेस्ट्स, ठीक है, गेस्ट्स अब और हैड ऑल्सो अराइव्ड, दूसरे है ना, अन्य दूसरे मेहमान, बहुत सारे मेहमान, हैड ऑल्सो अराइव्ड, हैड के साथ अराइव्ड थर्ड फॉर्म यानी पहुंचे, इस टाइप से होगा। हैड ऑल्सो यानी भी, अराइव्ड यानी पहुंचे, और दूसरे मेहमान भी पहुंच गए या पहुंचे। हैरियट देन, तब हैरियट ने कट द केक, केक काटी, and everybody enjoyed playing games, और हर कोई, एवरीबॉडी हर कोई, एंजॉयड यानी मजे की, आनंद लिया, प्लेइंग गेम्स यानी खेल खेलने का मजा लिया। पा-, छोटे बच्चों को पार्टी वार्टी में पता है एक से खेल करते हो लोग, तो उन्हें मजा आया। अब क्या हुआ, बिफोर गोइंग टू बेड, अब देखिए यहाँ पे एडजस्ट वाली बात अब आने वाली है। बिफोर यानी के पहले, गोइंग यानी जाने के पहले, टू बेड यानी बिस्तर में, तो पूरा मतलब क्या है, बिस्तर में जाने के पहले, शी थॉट उसने सोचा। अब क्या सोच रहे देखिए, आई एम, ये शॉर्ट में लिखा हुआ है तो आई एम है, ठीक है, आई एम ग्लैड दैट, कि मुझे क्या है, मैं क्या हूं, ग्लैड यानी बहुत ज्यादा खुश हो जाना, प्रसन्न हो जाना, कि मैं बहुत खुश हूं कि आई डिडंट या डिड नॉट को डिडंट लिखते हैं, I didn't cancel the party, मैंने डिडंट यानी नहीं किया है ना, कैंसल यानी रद्द करना, मैंने कैंसल नहीं किया, रद्द नहीं किया पार्टी को, because of my new birthday dress, because यानी के कारण, किसके कारण, of my new birthday dress, नए जन्मदिन के कपड़े के कारण अपनी पार्टी को मैंने रद्द नहीं किया, ये मैंने अच्छा किया, मैं खुश हूं। आई अननेसेसरली, ठीक है, आई अननेसेसरली, अननेसेसरली का मतलब क्या होता है, हम इसे बोल अनावश्यक रूप से, बिना मतलब के, फालतू का, मैंने फालतू के, है ना, मैंने फालतू में, बिना फालतू के जैसे बोलते हैं ना, मैंने अनावश्यक रूप से made a big issue over my dress, मैंने जान क्या किया, जान मेड यानी किया, अ बिग इशू बहुत बड़ा मुद्दा, ओवर माई ड्रेस, ओवर यानी के ऊपर, माई ड्रेस यानी मेरे कपड़े के ऊपर, तो मैंने अनावश्यक रूप से, है ना, बिना मतलब के फालतू के मैंने क्या किया, अपने ड्रेस के ऊपर मुद्दा उठाया। This in turn, और इसके बदले मेड मदर अनहैप्पी, मेड मां क्या हो गई, अनहैप्पी हो जाती, मां क्या हो जाती, नाखुश हो जाती। टू यानी भी, यानी मां भी नाखुश हो जाती। यहाँ पे टू यानी भी, और यहाँ पे एक टू हमने देखा, टू शॉर्ट यानी बहुत छोटा, और यहाँ पे मदर टू यानी माँ भी, मतलब लव यू तो लव यू टू, मैं भी आपसे प्यार, तो ये टू यानी भी होता है। तो उसने वही कहा कि मैंने अनावश्यक रूप में मुद्दा उठाया है ना, और ये क्या कर देती, इससे मेरी माँ इससे नाराज हो जाती। फ्रॉम देन ऑन, और तब से, है ना, तब से लेकर, Harriet learn to adjust, Harriet ने सीखी, लर्न का learn past tense, to adjust, adjust करना यानी आपको बताया था अपने आप को समायोजित करना, ढालना। एज पर, एज पर यानी के लिए, किसके रूप में, यहां पे देखिए इसे हम क्या पढ़ते हैं, सरकमस्टेंसेस। सरकमस्टेंसेस, सरकमस्टेंसेस का मतलब होता है परिस्थितियों, हालातों। तब उसने, हैरियट ने क्या सीखा उस समय, हालातों से, हालातों के अनुरूप, परिस्थिति के अनुरूप अपने आप को एडजस्ट करना, अपने आप को ढालना वो सीख गई। क्योंकि भाई वो अगर गुस्से में क्या करती, बर्थडे पार्टी अपना कैंसिल कर देती सिर्फ इस गुस्से में कि ड्रेस छोटी है, तो सोचिए वो परिस्थिति यदि वो निर्मित कर देती तो उसका तो पूरा बर्थडे बेकार हो जाता, माँ को भी बुरा लगता, पिता को भी बुरा लगता, और जो उसका फ्रेंड्स आए थे और भी बहुत सारे लोग आए थे, सबको बहुत बुरा लगता कि ये क्या बात हुई, एक ड्रेस के कारण इसने पूरी पार्टी कैंसिल कर दी। तो अब वो सीख गई थी, अपने आप को उसने ढाल लिया कि कोई बात नहीं, कपड़ा छोटा है, माँ ने कहा है मैं पहन लेती हूँ। उसकी फ्रेंड आई तो वो ड्रेस चेंज कर ली। उसके बाद उसे लगा कि देखिए मैंने कितना अच्छा काम किया, अपने आप में खुशी हुई उसे कि छोटी सी बात को लेकर मैं कितनी बड़ी गलती करने जा रही थी। तो वैसे ही आपके लाइफ में भी होता है, कभी किसी से लड़ाई हो जाती है, कोई छोटी मोटी बात रहती है जिसे आप आराम से टाल सकते हो, उसका बड़ा इशू नहीं बनाना चाहिए। और हो सकता है उसकी इशू यदि आप बनाते हैं, बड़ा इशू कोई बनाते हैं, तो आपके लाइफ में उसे बहुत बड़ी परेशानियाँ आ सकती है। इसलिए छोटी मोटी बातों को तो कम से कम आपको छोड़ देना चाहिए, या फिर ऐसी परेशानियां आती भी आपकी लाइफ में तो आपको एडजस्ट करना सीखना चाहिए। तो भाई ये थी आज की स्टोरी, शॉर्ट स्टोरी, ये थी आज की मोरल। थोड़ी भी पसंद आई स्टोरी या फिर मोरल तो प्लीज़ आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही short moral story, long moral story और बहुत सारी मोटिवेशनल स्टोरीज मैं लेकर आता हूँ जिसका translation करता हूँ, और इंग्लिश से संबंधित बहुत सारे वीडियोस जो ग्रामेटिकल वीडियोस हैं वो भी यहाँ पे लेकर आता हूँ। तो सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को दबा के ऑल को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। स्क्रीनशॉट फेसबुक पेज में और यूट्यूब कम्युनिटी में बहुत जल्द पोस्ट कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।